दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है अभिजीत और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मैं इस Pulsar 125 बाइक के बारे में। दोस्तों इस बाइक ने जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये बाइक इंडियन मार्केट में आते ही अपना अलग ही नाम बना चुका है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज इस बाइक के बारे में आपको कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा और चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों नमस्कार। तो सबसे पहले मैं आपको इस बाइक के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये बाइक जो 125 सीसी के इंजन के साथ आती है, ये काफ़ी अच्छी माइलेज निकालती है और पावर के मामले में भी ये गाड़ी कोई कमी नहीं है, काफ़ी अच्छी पिकअप पकड़ती है। और इस बाइक के साथ एक सीन है जो मतलब मेरे को बुरा लगता है, मैं पर्सनली आपको बताना चाहूँगा। तो इस गाड़ी को मैं चलाता हूँ और जैसे ही मैं सेकंड गियर लेता हूँ तो गियर बॉक्स से कहीं कहीं एक आवाज़ आती है, मतलब आपको फील ही नहीं आएगा कि आप कोई नई गाड़ी चला रही हो ऐसा। तो ये सिर्फ इसी Pulsar के साथ नहीं है, हर Pulsar 125 लगभग लगभग हर Pulsar 125 के साथ ऐसा ही सीन है। उनमें भी उसमें भी जब आप सेकंड गियर लोगे तो एक गियर बॉक्स से आवाज़ आती है जो मेरे को काफ़ी अच्छी नहीं लगती। और दोस्तों आप एक और देख सकते हो कि देखो बच्चों ने इसके साथ क्या किया है, यहाँ पर जो Pulsar होता है इसको इसको उन, उस, उन्होंने निकाल दिया है। अब बच्चे तो बदमाश होते हैं, इस Pulsar को उन्होंने डलसर बना दिया, आप देख सकते हो, इसको उन्होंने फाड़ के निकाल दिया है। और इस गाड़ी के साथ जो है ये टैंक काउल आता है, Pulsar की बैजिंग आती है, यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ से आप आपका टैंक ओपन कर सकते हो। इस गाड़ी में एक अच्छा बात है कि जैसे 180 Pulsar 180 वगैरह में किक नहीं देता है, इस गाड़ी में किक दिया जाता है। और ये इसमें आता है बजाज का DTSI engine. ये कुछ ऐसा कुछ ऐसा होता है इसका साइलेंसर, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा लग रहा है लग रहा है। और यहाँ पर आती है Pulsar 125 की, इसके 125 की बैजिंग, ये पीछे इसका नंबर प्लेट। और इसका जो टायर आता है ये भी काफ़ी मोटा आता है, MRF के टायर दिए हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं देखने में। और भाई ये Pulsar की पीछे से लुक तो काफ़ी अच्छी लगती है, इसके इंडिकेटर्स। और यहाँ पर आपको पैर रखने के लिए जगह, यहाँ पर भी, और ये चलाने वाले के लिए पैर रखने की जगह, ये इसका गियर। और मैं यही बता रहा था आपको कि जैसे इसको मैं सेकंड गियर में लेता हूँ तो एक अजीब सी आवाज़ आती है, हर बार नहीं आती लेकिन बहुत बार आती है। और आप देख सकते हो गाड़ी। और ये है इसका फ्रंट से लुक। तो गाइज़ आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हो कि ये जो बाइक है ये जब से आ रही है, इसको तो बहुत साल हो गए इसी लुक में आ रही है, लेकिन उसके बाद भी देख रहे हो कि ये गाड़ी कितना, इसकी हज़ारों यूनिट बिक रही है ये गाड़ी। और काफ़ी अच्छी लगती भी है, चलने में भी उतनी ही अच्छी है। और हाँ, आप चलाओगे तो आदमी सोचता भी है कि हाँ बंदा Pulsar bike चलाता है, ऐसा करके लोग सोचते भी हैं। और दोस्तों इस गाड़ी में आता है front disc brake ASB braking system के साथ, और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं, ये आप देख सकते हो। और गाड़ी देखने में काफ़ी अच्छी लगती है और भी काफ़ी अच्छी निकालती है। टॉप स्पीड मैंने चेक तो नहीं करा है वैसे अभी तक, और करके देखूँगा भी नहीं, ऐसा मेरे को लगता है, क्योंकि गाइस मैं गाड़ी को भगाने में थोड़ा डरता हूँ। मैं पचास साठ की मैक्स स्पीड रखता हूँ गाड़ी चलाने में, और उतना ज़्यादा मैं गाड़ी भगाता नहीं, इसलिए मेरी गाड़ी काफ़ी अच्छी माइलेज भी देती है। और मैं बहुत ही जल्दी इस गाड़ी का माइलेज टेस्ट करके भी टैंक टू टैंक इसका माइलेज चेक करूँगा, और वो वाला वीडियो भी आपके आपके लिए डालूँगा। आपको पता चलेगा उससे कि Pulsar 125 कितना माइलेज दे रही है। और गाइस कमेंट करके बताइएगा कि ये गाड़ी ऐसे अपने दोनों आईनों में अच्छी लग रही है या फिर बिना आईनों के गाड़ी अच्छी लगेगी। मेरे को तो आईनों में अच्छी लग रही है। अगर आप कमेंट करोगे तो फिर मैं उसका आईना निकाल भी दूंगा, ऐसा कोई नहीं है। लेकिन मेरे को गाड़ी आईने में अच्छी लगती है और चलाने में भी वो काफ़ी दिक्कत नहीं आती, पीछे देखने के लिए वो बहुत ही सही है। और दोस्तों और इस गाड़ी में आपको बताना चाहूँगा, ये देख सकते हो आप, ये इस गाड़ी की लुक को कहीं ना कहीं बढ़ाता है, देख सकते हो आप, वो इस गाड़ी की लुक को कहीं कहीं बढ़ा देता है। और इसका जो 125 एक और आता है जो स्प्लिट एडिशन आता है, इसका ये सीट उसमें दो दो सीट होता है ऊपर नीचे करके, उसको स्प्लिट सीट बोलते हैं। वो वाला वेरिएंट जो आता है उसमें यहाँ पर दोस्तों इंजन गार्ड भी दिया रहता है, जो कि इस वाले गाड़ी में नहीं है। उसको मैं ट्राई करूँगा, गैरेज में, माफ़ कीजिएगा शोरूम में जाऊँगा तो उसको मैं पूछूँगा, और अगर वो मिल जाएगा, लग जाएगा तो फिर इस बाइक में भी मैं इंस्टॉल करूँगा उसको, और बताऊँगा आप सभी को कि इस गाड़ी में भी इंजन गार्ड लग सकता है या नहीं लग सकता। I think लग जाना चाहिए, क्योंकि दोनों तो मेरे ख्याल से सेम ही गाड़ी है, बस स्प्लिट सीट का अंतर है। और दोस्तों इस गाड़ी में यहाँ पर दिया होता है रिफ्लेक्टर, ये ये पता नहीं वहाँ पे क्यों रिफ्लेक्टर दिए हैं, मेरे को तो समझ में नहीं आया, लेकिन होगा, कंपनी जब दे रही है तो कोई ना कोई कारण तो होगा ही होगा। और चलिए अब इस गाड़ी के बारे में आपको और कुछ बताते हैं। चलिए इसके इसको ऑन करके देखते हैं। तो जैसे ही आप चाबी ऑन करते हो तो इसका इग्निशन देख सकते हो आप, ऊपर से नीचे तक जाती है। आपका आरपीएम मीटर बारह तक इसमें मार्किंग दिया होता है। ये है इसका फ्यूल का, यहाँ पर आपको साइड स्टैंड के लिए दिया होता है। साइड स्टैंड आप जैसे ही ऑफ़ करोगे तो ये बंद हो जाएगी। यहाँ पर बैटरी के लिए दिया होता है, बैटरी लो होगा तो बता देगा। यहाँ पर आपका स्पीड बताता है। ये इसका ओडोमीटर अट्ठाईस सौ अड़तीस किलोमीटर ये गाड़ी अभी तक चल चुकी है। यहाँ पर इसका ट्रिप का बटन देख सकते हो, ये ट्रिप टू है जो दो सौ उनतालीस पॉइंट वन किलोमीटर चल चुकी है, और ट्रिप वन ये दो सौ तिरालीस पॉइंट आठ किलोमीटर तक चल चुकी है। ये है इसका इंजन ऑन करने का, जैसे ही आप देख सकते हैं।
फिर से आप इसको बंद करोगे कि गाड़ी बंद हो जाती है। और ये हो गया। और अब इसके बारे में देखते हैं तो ये इसका हॉर्न, इस गाड़ी में सिंगल हॉर्न आता है, ये आप देख सकते हो। देखेंगे अगर बन जाएगा, मूड मूड होगा तो फिर इसमें हम डबल हॉर्न लगा लेंगे, जो Pulsar 150 में आता है। इसका इंडिकेटर यहाँ पर उसको दिखाता है। ये आरपीएम लिमिट है, अगर आप दस हज़ार आरपीएम तक आपका गाड़ी चला जाता है तो फिर ये जल जाती है और बता देती है कि आरपीएम को आप मतलब एक्सीलेटर कम कीजिए करके। ये इसका हाई बीम और लो बीम को बताता है। ये पता नहीं क्या है, इसको आप ऑन करोगे तो ऑन हो जाता है, मेरे को भी समझ नहीं आया, आपको बताऊंगा मैं क्या है। और ये है इसका लो बीम हाई बीम करने का, ये इसका पास देख सकते हो आप। तो भाई मैं आपको बताऊं, बताना चाहूँगा कि ये गाड़ी जो है ये इस प्राइस रेंज में एक वैल्यू फॉर मनी बाइक है, आप इसको प्रीफर कर सकते हो। मैं Pulsar 180 एफ लूँगा बोल रहा था, लेकिन मैं जब मैंने इस बाइक के बारे में देखा, इसको चला कर देखा तो, और कहीं ना कहीं माइलेज भी अच्छी निकाल देती है, तो इसीलिए मैंने इसी बाइक को लिया। आप चाहो तो इस बाइक को आप ले सकते हो, काफ़ी अच्छी बाइक है चलने वलने सब में। हाँ दोस्तों, एक और दिक्कत इसमें आ रही थी बीच में, इसके जो ये जो ब्रेक्स हैं, पीछे वाला ब्रेक ये आगे भी लगता है, आप देख सकते हो। ये अपने आप चिपक जा रहा था, लेकिन अब वो ठीक हो गया है। मैंने इसको फर्स्ट सर्विस में लेके गया था तो मैं उनको ये प्रॉब्लम बताया था, अब ठीक हो गया है। तो वीडियो में देखने के लिए आपका धन्यवाद, और ऐसे ही नए नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.